नमस्कार मैं अभिराज और आप देख रहे हैं वीके नियूस 26 जन्वरी यानि की भारत का गंटंद्र दिवस जिस दन हमारे देश का कानून समिधान लाग हुआ था कौन भूल सकता है इस दिन को जिस दिन देश के राजधानी दिल्ली में राजपत पर बहुत सी खुपसूरत जाकिया निकाली जाती है और इसका साक्षी नाकेवल पूरा देश बलकि विदेशों से आया हमारे आतिती गणबी होते हैं हर साल जब भी गंतंत्र दिवस आता है तो वो खुपसूरत दिन के तौर पर भारत के इतिहास के पन्नों में दर्च हो जाता है लेकिन इस साल यानिकी साल 2021 के गंतंत्र दिवस के इस इतिहास एक दिन को पेयदी खौफनाक और काले दिन के तोर पर भारत वासियों को याद करने पर मजबूर कर दिया है क्योंकि जिस तरह से 26 जनवरी 2021 के दिन किसानों ने या फिर यू कहे किसानों के भेश में कुछ अराजक तत्वों ने किसान अंदोलन की आड में देश की राजधानी दिल्ली में उत्पात मचाय था उसकी वज़े से दिल्ली और देश की जनता में खौफ का मंजर साफ तोर पर दिखा जा सकता था इस दंगे में उब्दरवी किसानों ने ना केवल हमारे सुरक्षा में लगे पुलिस कर्मियों के साथ मारपीट की बलकि देश के गौरव लाल किला पर तिरंगे की तोहीन करते हुए कालिस्तान और अन्या देश के जन्डे फिराय थे उन उब्दरवियों के इस हरकत की पूरी दुनिया में निंदा होई लेके नब इस मामले में एक बहुत बड़ी खबर सामने आई है जिसमें जंडा फिरानी के मामले में आतंकियों के मोबाइल से बड़ा खुलासा हुआ है जाच में पता चला है कि लाल किला पर जंडा फिरानी की साजिस पहले ही रची जा चुगी थी चेलिए अब आपको पूरे मामले से रूब-भरूख राते हैं दरस्तर दिल्ली पुलिस की Special Cell ने बबरखाल से इंटरनेशनल के दो आतंकियों को सितंबर 2020 में गिरफतार किया था जिसके बाद अब Special Cell ने UAPA के तहद पटियाला हाउस कोड में चार्ड शीट फाइल की है इन आतंकियों का नाम है भुपेंदर सिंग और कुलवन सिंग आतंकियों के पास से दिल्ली पुलिस को एक ऐसा पेज मिला जिसमें लिखा है कि 3 सितंबर 2020 में इन लोगों ने पंजाब के रायकोट में तहसील की सरकार बिल्डिंग पर खालिस्तान का जंडा फुराय था उसका वीडियो मना कर कैनेडा और बेल्जिम और पाकिस्तान भी भेजा था इसमें सबसे चौकानी वाली बात तो यह है कि बरामट डॉक्यूमेंट्स में दे लिखा हुआ ये भी मिला है कि आने वाले दिनक में अगर मौका मिला तो वो लाल किले पर भी जंडा फेराएंग जिसमें इनके उपर UAPA एक्ट भी लगा हुआ था सिर्फ इतना है अब इस मामले में चार्शीट को दिल्ली सरकार के तरफ से शेंक्षन नहीं मिला है जिसकी वज़े से अभी तक कोर्ट ने इसका संग्यान नहीं लिया है हो सकता है आने वाले दिनों में इस मामले में और भी कहीं बड़े खुलासे हो और किसान आंदोलन की आड़ में चल रही साजीशों का पर्दा फास हो जाए इस खबर में फिलाल के लिए सिर्फ इतना ही देश और दुनिया की ऐसी ताजा तमाम खबरों से चुड़े रहने के लिए देखते रहें वीके नियूस धन्यबाद झाल